Hello students, we are reading about nearer and farther. तो इससे पहले मैंने आपको नियरर समझाया था। नियरर मीन्स होता है पास। जो ऑब्जेक्ट हमारे पास में होता है उसके लिए हम यूज़ करते हैं नियरर। तो नियरर मीन्स पास। जैसे आपको ये पिक्चर दिख रही है, इसमें आपको हाउस बना हुआ है और दो बर्ड्स बनी हुई हैं। तो आपसे पूछा है which bird is nearer to home, तो कौन सी बर्ड जो है वो पास में है, तो आपने इसमें टिक किया। तो, तो नियरर मीन्स होता है पास। जो चीज़ हमारे पास में होती है उसके लिए हम नियरर का यूज़ करते हैं। जैसे ये पेंसिल है and this one is the sharpener and this one is the eraser. अब आपसे पूछा जाए which thing is nearer to the pencil, कौन सी चीज़ पेंसिल के पास में है, तो आप क्या आंसर करेंगे? शार्पनर। यस, जो शार्पनर है हमारा वो पेंसिल के पास है, नियरर है। ओके, तो हमने बच्चों नियरर पढ़ा था इससे पहले। Now we read farther. Okay, F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। तो नियरर और फार्दर का यूज़ हम कब करते हैं? जब हमें दो ऑब्जेक्ट में पता करना होता है कि कौन सी चीज़ दूर है, ठीक है, दोनों में से कौन सी चीज़ पास है, तो हम उसके लिए नियरर का यूज़ करेंगे। अगर हमें पता करना है कि कौन सी चीज़ दूर है तो हम उसके लिए फार्दर का यूज़ करेंगे। जैसे अब आपको पहले फार्दर मीन्स होता है दूर, F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। अब आपसे इसी पिक्चर में देखिए, आप आपसे ये पूछा जाए tick the bird farther from home. अब आपसे पूछा कहा जा रहा है कि टिक द बर्ड यानी जो बर्ड घर से दूर है उसमें टिक करिए, घर से जो दूर है वो उस बर्ड पे टिक करिए। तो अब आपको यहाँ पर फार्दर बर्ड कौन सी दिख रही है? Is this one is the farther और this one is the farther? Yes, जो हमारी ये बर्ड है ये घर से दूर है, ये फार्दर है, तो हम इसमें टिक करेंगे। ओके, तो फार्दर मीन्स क्या होता है? दूर। तो बच्चों जैसे ये आपका पेंसिल है, ये शार्पनर है and this one the eraser. अब आपसे पूछा जाए कि which object is the farther from the pencil, कौन सा ऑब्जेक्ट पेंसिल से दूर है, फार्दर है, तो आप क्या कहेंगे? इज दिस इरेजर और शार्पनर? टेल मी, सोचो। Yes, is the eraser, it is the eraser. जो हमारा इरेजर है वो फार्दर है पेंसिल से। वो फार्दर किससे, किससे फार्दर है? वो पेंसिल से। हमारा इरेजर पेंसिल से फार्दर है, तो हम कहेंगे शार्पनर। तो हम किसमें टिक करेंगे? शार्पनर में। तो जो हमारे पास जो हमसे दूर होती है ऑब्जेक्ट, जो दूर होता है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? फार्दर। तो बच्चों इस तरह से आपकी ये पिक्चर बनी हुई है। यहाँ पर देखिए, तो ये आपका बेड एक बॉक्स बना हुआ है। देखिए बॉक्स है, ये पेंसिल है और ये इरेजर है, ठीक है। ये क्या है? इरेजर है। तो अब आपको कहा जाए कि tick the object, tick the object which is farther from the box. अब आपको उस ऑब्जेक्ट पे टिक करना है जो ऑब्जेक्ट बॉक्स से फार्दर है, दूर है। तो आपको पेंसिल, तो आप देखिए पेंसिल और इरेजर में से कौन सा ऑब्जेक्ट फार्दर है, दूर है? यस, तो हमारा इरेजर जो है वो दूर है, तो हम इसको टिक करेंगे, ठीक है। ये फार्दर है बॉक्स से, ठीक है। इस तरह से अब आपका यहाँ पर है बे-, बेड बना हुआ है और बॉल बनी हुई है और एक बैट भी बना हुआ है। अब आपसे फिर पूछा जाए कि which object is farther from the bat, bat से दूरी पर दूर कौन सा ऑब्जेक्ट है, बॉल है या बैट है, कौन सी चीज़ दूर है? देखिए बैट दूर है या बॉल दूर है? यस, तो जो बैट है हमारा हम इसमें टिक करेंगे because this is the farther object, तो ये फार्दर है हमारा बैट से। Okay, now next there is a flower, एक फ्लावर है देखिए, and there are two butterflies. तो आपको टू बटरफ्लाइज हैं यहाँ पर दिख रही हैं। तो अब आपको ये बताना है कि which butterfly is farther from flower, कौन सी तितली हमारी फ्लावर से दूर है, फार्दर है। तो हम देखेंगे पहले दोनों फ्लावर्स को देखेंगे तो कौन सी ज़्यादा दूर है, डिस्टेंस ज़्यादा है ना। देखो ये, ये पा-, ये इसकी और फ्लावर की डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा है ना, तो ये दूर हुई। तो हमारा जो फ्लावर के पास से दूर जो बर्ड है, हमारी फार्दर जो बर्ड है, सॉरी फार्दर जो बटरफ्लाई है वो ये है। ओके, तो आपको इनकी, अ, दिख रहा है ना, ये फ्लावर है, ये टू बटरफ्लाइज है और हमारी जो ये वाली बटरफ्लाई है ये फ्लावर से फार्दर है। Okay, this one is the farther from flower, तो ये वाली हम इसमें टिक करेंगे। ओके, इस तरह से अब देखिए यहाँ पर ट्री है। अब आप सोच के बताइए मुझे कि, अ, which one is farther from tree, कौन सी चीज़ बटरफ्लाई है या बर्ड है, कौन सी चीज़ है जो फार्दर है ट्री से दूर है। देखिए आप सोचिए और मुझे बताइए कि which object is farther from the tree, is butterfly और बर्ड, कौन सी चीज़ फार्दर है, दूर है। देखिए यस, बर्ड जो है हमारी फार्दर है, ट्री से दूर है ना। देखिए कौन बर्ड जो हमारी ट्री से दूर है ना, तो हमारी बर्ड जो है फार्दर है। इस तरह से अब देखिए आपके यहाँ पर बकेट है, मग है और आपका सोप है। अब आपको ये बताना है कि आपके बकेट से मग दूर है या सोप दूर है। Which object is farther from the bucket, bucket से कौन सा ऑब्जेक्ट फार्दर है।
तो आप देखिए मग और इरेजर में देखिए कौन, मग और सोप में देखिए कि कौन सा फार्दर है, सोप फार्दर है या मग फार्दर है? Mug, no, yes, soap, soap is farther from bucket. तो हमारा जो सोप है वो बकेट से दूर है। तो जो ऑब्जेक्ट हमारा दूर होता है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? फार्दर। इस तरह से आपको दिख रहा है यहाँ पर जो हमारा इरेजर है वो बॉक्स से दूर है, इसमें जो बैट है वो हमारा बैट से दूर है, और इसमें याली बटरफ्लाई जो है वो हमारी फ्लावर से दूर है, फार्दर है। और इसमें देखिए ट्री है तो जो बर्ड है वो फार्दर है, और इस तरह से ये बकेट में जो हमारा सोप है वो बकेट से दूर है। तो जो चीज़ हमारे से दूर होती है, हमसे दूर होती है, उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? फार्दर। ठीक है, तो फार्दर मीन्स जो चीज़ हमसे दूर है। ठीक है, इस तरह से फिर आपको मेरा बॉक्स रहा, देखिए यहाँ पर इरेजर है एंड देयर इज शार्पनर। अब आपसे पूछा जाए कि which object is nearer farther from the box, which object is farther from box. फिर आपको बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट फार्दर है, इरेजर है या शार्पनर है। देखिए यस, शार्पनर हमारा फार्दर है ना, शार्पनर हमारा क्या है, दूर है बॉक्स से। तो बच्चों हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, फार्दर। तो आज समझ में आपके फार्दर मीन्स क्या होता है, दूर। जो ऑब्जेक्ट हमसे दूर होते हैं उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, फार्दर। तो फार्दर मीन्स होता है दूर, फार्दर मीन्स दूर, फार्दर मीन्स दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। F A R T H E R farther, farther means दूर। तो बच्चों अब आपको समझ में आया ना, जो चीज़ हमारे पास होती है हम उसके लिए नियरर का यूज़ करते हैं, और जो चीज़ हमारे पास में होती है, जो चीज़ हमारे दूर होती है उसके लिए हम फार्दर का यूज़ करते हैं। नियरर जो चीज़ पास में होती है और फार्दर जो चीज़ हमारे दूर होती है। तो now look at your book. तो अब आप बुक में फर्स्ट वाला आपने फिल कर लिया था, नाउ सेकंड वाले में आप देखिए आपसे क्या पूछा है। Look at your book everyone. Okay, तो हमारा जो सेकंड वाला है, now T I C K tick, tick में सही का निशान लगाओ। T H E the, the means the, C A T cat, cat means बिल्ली, F A R T H E R farther, farther means दूर, F O R M from, from means से, T H E the, the means the, T R E tree, tree means पेड़। Tick the cat farther from the tree. अब आपको जो कैट ट्री से दूर है उसमें टिक करना है। कौन सी कैट दूर है ट्री से? देखिए एक तो यहाँ पर है, एक है। यस, जो हमारी ये याली कैट है, जो पत्थरों के पीछे छिपी हुई कैट है, हमारी स्टोन्स के पीछे जो है वो हमारी फार्दर फ्रॉम द ट्री, वो हमारी जो है वो ट्री से दूर है, है ना।
फार्दर मीन्स दूर। अगर इसी तरह से आपको तो आप इस वाली कैट में क्या करेंगे? टिक करेंगे, ठीक है? This one is farther from tree ये पास में है ना, देखिए वाली ट्री पास में वाली कैट पास में है और ये कैट जो स्टोन के पीछे है वो हमारी दूर है तो this one is farther from tree. तो अगर इसमें भी अगर आपसे पूछा जाए tick the bird nearer to home, तो पूछा ही है। अगर आपसे फिर पूछा जाए इसमें कि फार्दर कौन सी बर्ड है तो आप किसमें टिक करेंगे? इसमें। तो फार्दर मीन्स होता है दूर। इस तरह से अगर आप में इसमें आपको इसमें पूछा जाए फार्दर तो आपसे पूछा है, आपने ये बता दिया, ठीक है ये फार्दर है। अगर आपसे पूछा जाए कि which cat is nearer to tree, तो अब आप नियरर वाली कैट कौन किसमें बताएँगे? Yes, this one is nearer to the tree, ठीक है, ये वाली जो है हमारी नियर में है, ओके। तो नियरर और फार्दर, नियरर मीन्स पास, फार्दर मीन्स दूर। नियरर मीन्स पास, जो चीज़ हमारे नियर में होती है वो उसके लिए हम नियरर यूज़ करते हैं, जो चीज़ पास में होती है, जैसे ये बर्ड है, ये हाउस के पास में है, और जो चीज़ हम दूर होती है उसके लिए हम फार्दर यूज़ करते हैं, जैसे ये कैट है, ये ट्री से फार्दर है, ठीक है, तो फार्दर दूर और नियरर पास। तो इस तरह से अगर इसमें आपको कहा जाए ये आपका, इसको आप फेयर नहीं करेंगे, इस तरह से आप रफ कॉपी में प्रैक्टिस करेंगे, इसे फेयर कॉपी में नहीं करेंगे, ओके। इस तरह से आप ऑब्जेक्ट बना के आप टिक कर सकते हैं। अब आप देखिए, अगर आपको कहा जाए कि tick the object which is nearer और circle the object which is farther, अब आपसे कहा जाए कि जो ऑब्जेक्ट पास में है उसे टिक करिए और जो ऑब्जेक्ट दूर में है उसे सर्कल करिए या क्रॉस करिए, ठीक है, सर्कल भी कर सकते हैं या क्रॉस भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आप मुझे बताइए, ये बॉक्स है तो which thing, which object is nearer to the box and which object is farther from the tree, okay. अब आपसे पूछा है इसमें कि कौन सा ऑब्जेक्ट बॉक्स के पास है और कौन सा ऑब्जेक्ट बॉक्स के दूर में है। तो आपको पेंसिल और इरेजर दिए, तो आप पेंसिल जो है वो फार, वो नियरर है, तो हम पेंसिल में क्या करेंगे, टिक करेंगे। और इरेजर क्या है हमारा, फार्दर, फार्दर है, दूर है, तो हम इसमें क्या करेंगे, सर्कल करेंगे, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट है बैट, यहाँ पर बैट बना हुआ है और बॉल है और बैट पूछा है आपसे। फिर आपसे यही क्वेश्चन किए जाए, दोनों क्वेश्चन एक साथ किए जाएँ। Tick the object which is nearer to the bed and tick the object which is farther from the bed. अब आपसे पूछा जाए कि जो ऑब्जेक्ट बेड के पास में है उसे टिक में, उसे टिक का निशान लगाइए और जो दूर है उसमें सर्कल कीजिए। तो आपको टिक, आपको पास कौन दिख रहा है, नियरर कौन दिख रहा है बैट के, बॉल दिख रही है ना, तो हम इसमें टिक करेंगे। और फार्दर कौन सा दिख रहा है, farther from the bat, bat, yes, तो हम बैट में क्या करेंगे, सर्कल करेंगे, ठीक है। ये हमारा फार्दर है, दूर है ना बैट से।
इस तरह से आपकी टू बटरफ्लाइज हैं, देखिए यहाँ। अब आपको बताना है कि tick the nearer bird and tick the and circle the farther bird. तो आपको नियरर बर्ड कौन सी है, नियरर बटरफ्लाई कौन सी है आपकी? ये ये है। और फार्दर बटरफ्लाई कौन सी है? ये है। तो आप इसमें, इस बटरफ्लाई में सर्कल करेंगे जो फार्दर है। तो आपको पूछा था यहाँ पर कि which butterfly is nearer to flower and which butterfly is farther from flower. तो आपको ये वाली जो हमारी है, ये हमारी नियरर है ना, पास दिख रही है, पास में दिख रही है बिल्कुल फ्लावर के, तो इसमें हमने टिक किया। और ये बटरफ्लाई हमें दूर दूर लग रही है ना, दूर है ना ये वाली बटरफ्लाई, तो हमने ये फार्दर है तो हमने इसको किया, क्या किया, सर्कल किया। तो आए समझ में? तो ये हमारा पेंसिल है, ये बॉक्स से नियरर है तो हमने इसमें टिक का निशान लगाया, और ये इरेजर हमारा फार्दर है तो हमने इसमें सर्कल किया। इस तरह से ये बॉल है तो बॉल हमारी नियरर है तो हमने इसमें टिक किया, और जो बैट हमारा है वो फार्दर है तो हमने इसको सर्कल किया। इस तरह से ये वाली बटरफ्लाई हमारी नियरर है तो हमने इसमें टिक किया, और ये वाली बटरफ्लाई हमारी फार्दर है तो हमने इसमें सर्कल किया। तो आपको इसमें खाया ना, जो नियरर है उसमें टिक का निशान लगाइए और जो फार्दर है उसमें सर्कल करिए। इस तरह से अब ये now tell me which is nearer and which is farther, tell me. Yes, जो बटरफ्लाई है यानी बटरफ्लाई हमारी नियरर है तो हम बटरफ्लाई में टिक करेंगे नियरर में, और बर्ड जो है हमारी वो फार्दर है तो हम उसमें सर्कल करेंगे ऐसे, ठीक है। नाउ अब ये बकेट है आपकी और मग है आपका और ये सोप है। अब आपको फिर बताना है कि कौन सा नियरर है और कौन सा फार्दर है। तो हमारा जो मग है वो बकेट के नियरर है तो हम इसमें टिक करेंगे, और ये क्या है, यस फार्दर है सोप हमारा, तो हमने सोप में क्या कर दिया, सर्कल कर दिया। नाउ अब आपको समझ में आ गया कि क्या होता है नियरर, यानी जो चीज़ हमारे पास होती है उसके लिए हम नियरर का यूज़ करते हैं, और जो चीज़ हमसे दूर होती है उसके लिए हम फार्दर का यूज़ करते हैं। नाउ अब बुक में भी देखिए इस तरह से ये बर्ड नियरर है तो इसमें हमने टिक लगाया, और जो ये कैट है ये फार्दर है, ठीक है, ट्री से। Now you all understand the chapter. आप, आप भी ऐसे घर में, ये आपका फेयर वर्क नहीं है, इसको आप ऐसे रफ कॉपी में कर सकते हैं, इसको फेयर नहीं करना है तो आप इसको ऐसे प्रैक्टिस कर सकते हैं और भी ऐसे पिक्चर्स बना के। तो इस तरह से आप उसमें टिक भी कर, जो नियरर है उसमें टिक करिए और जो फार्दर है वो उस पर सर्कल करिए। Okay, now I hope you understand the chapter. Thank you.